Hello friends, GSTR 3B की लेट फीस को लेकर के काफ़ी सारी कन्फ्यूजन क्रिएट हुई है। CBIC ने आज इम्पोर्टेंट क्लैरिफिकेशन दी है GSTR 3B late fees पर, जो मैं आपके साथ इस वीडियो में करूंगी डिस्कस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। उससे पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो चलते हैं CBIC के ट्विटर हैंडल पर, जहां पे उन्होंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लैरिफिकेशन आज ट्वीट करके दी है। As a part of COVID relief package announced in March 2020, a conditional waiver of late fee has been provided for all taxpayer. तो कोविड रिलीफ पैकेज जब आया था तो वहाँ पे सभी टैक्स पेयर्स को एक वेवर दिया गया था लेट फीस को लेकर के। क्या था ये वेवर कि अगर आप दी गई स्पेसिफाइड डेट्स तक, जो वहाँ पे डेट स्पेसिफाई की गई थी GSTR 3B की, इन तक अगर आप अपनी 3B file कर लेते हैं तो फिर आपको लेट फीस पे करने की ज़रूरत नहीं है। ओरिजिनल ड्यू डेट्स को चेंज नहीं किया गया था, इंस्टेड आपके लिए एक स्पेसिफाइड डेट्स बताई गई थी, एक्सटेंडेड डेट्स बताई गई थी कि अगर आप इन दी गई डेट्स तक 3B file कर दोगे तो फिर आपको इंटरेस्ट देने की या लेट फी देने की ज़रूरत नहीं है। Accordingly for tax payer having turnover more than 5 crore, अब जिनका टर्नओवर मोर देन 5 करोड़ है, late fee waiver on 3B for the tax period February, March, April was subject to the condition that return is filed by 24 June 2020. तो यहाँ पे जो क्लैरिफिकेशन दी गई है उन टैक्स पेयर्स के लिए जिनका टर्नओवर 5 करोड़ से ज़्यादा है, उनके लिए क्या था कि अगर आप 24 जून तक अपनी फरवरी मंथ की, मार्च मंथ की और अप्रैल मंथ की 3B file कर देते हो तो आपको लेट फी या इंटरेस्ट पे करने की ज़रूरत नहीं है। जो इंटरेस्ट है वो आपके लिए कंडीशनल था कि ड्यू डेट से पहले 15 दिन तक निल और उसके बाद 24 जून तक 9%, लेकिन लेट फीस को लेकर के पूरी की पूरी लेट फी आपकी माफ़ की गई थी। The legal due date remain the same, जो आपकी ओरिजिनल ड्यू डेट है वो सेम ही है, जो कि ट्वेंटियथ ऑफ सक्सीडिंग मंथ है। मान लीजिए फरवरी के लिए आपकी जो ड्यू डेट रहेगी वो रहेगी 20 मार्च। It has been explicitly clarified to the trade that the waiver of late fee is conditional to filing the return of the said tax period by the due date. और ये जो आपको वेवर दिया गया था ये कंडीशनल वेवर दिया गया था। क्या कंडीशनल वेवर दिया गया था कि अगर आप 24 जून तक फाइल कर देंगे तो आपकी लेट फी वेव ऑफ कर दी जाएगी। As such if tax payer has filed his return for February on twenty fifth June, अब मान लीजिए आपने अगर 25 जून को अपनी रिटर्न फाइल करी है, क्योंकि 24 जून तक कर दी है तो आपकी लेट फी वेव्ड है। 25 जून को अगर आपने करी है, he would need to pay late fee from twenty first March onward. तो आपको लेट फीस जो पे करनी है वो आपको 21 मार्च के बाद से पे करनी है, यानी कि 21 मार्च से करनी है, क्योंकि ओरिजिनल ड्यू डेट आपकी 20 थी, 20 मार्च थी, तो ओरिजिनल ड्यू डेट को नहीं बढ़ाया गया है।
कंडीशनल वेवर दिया गया था, तो अब आपको लेट फ़ी 21 मार्च से पे करनी होगी। अगर आपने 24 जून के बाद अपनी थ्री बी फाइल की है, 24 जून जा चुकी है, तो अब अगर आप अपनी थ्री बी फाइल कर रहे हैं तो जो आपकी लेट फीस एप्लीकेबल होगी वो 21 मार्च से लगनी शुरू होगी। This was prescribed to encourage people to file return by 24 June and balance their interest with those who don't file by this said date. तो ये जो किया गया था ये इसलिए किया गया था ताकि आपको इनकरेज किया जा सके कि आप 24 जून तक अपनी थ्री बी को फाइल कर लीजिए। तो अब ध्यान रखना है, जैसे ट्वेंटी फोर्थ मार्च निकल गई है और अब आपकी थ्री बी मिस हो गई है, आप अब फाइल कर रहे हैं, तो कब से आपको लेट फ़ी कैलकुलेट करनी है? जो आपकी ओरिजिनल ड्यू डेट है उसके बाद से आपकी लेट फीस लगनी स्टार्ट हो जाएगी। तो ये इंपॉर्टेंट क्लैरिफिकेशन आया है आपके लिए। In other words, a blanket exemption of late fee would have been unfair to those taxpayer who have filed return for 24 June. अगर ऐसा नहीं करते हैं तो उन लोगों के लिए ये बहुत ही अनफेयर होगा जिन्होंने 24 जून तक अपनी थ्री बी फाइल कर दी है। तो यही है इंपॉर्टेंट क्लैरिफिकेशन। तो दोस्तों, अगर आप अब अपनी थ्री बी फाइल कर रही हैं तो ध्यान रखिएगा कि आपकी लेट फीस कब से कैलकुलेट होगी। ओरिजिनल ड्यू डेट के नेक्स्ट डे से आपकी थ्री जो लेट फ़ी है वो लगनी स्टार्ट हो गई है। चलिए इस इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ मैं अभी इस वीडियो को कर रही हूँ close. Thank you for watching.